स्कूटर सेगमेंट्स में आज भी एक तरफा बादशाही राज चला रही एक्टिवा जो की होंडा की और से आती है अभी आ चुकी है शिक्स जनरेशन बीए सिक्स में और शिक्स जी के नाम से आ चुकी है और आज हम इस गाड़ी का रियल लाइप एक्सपेरियंस देखने व यूँनों चड़ान पर ये कितना टाइम तक चड़ सकती है या फिर रिवर्स हो जाती है या फिर इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है किन गाड़ीों के कमपेरिजन में ये बेश्ट है इस प्राइज रेंज में आपको ये वर्थ है या फिर नहीं है तो प्रैक्टिकली बात करने के बाद कुछ पॉइंट्स निकल कर आये है उन्हीं पॉइंट्स की मैंने यहां पर एक सम्वरी बनाई है और उसी सम्वरी के आधार पर आज का ये वीडियो हने माला है तो फिर देरी की इस बात की बने रही है मेरे साथ मैं हूँ चेतन पाटिल और आप देखरे आस सबसे पहले बात कर लेते हैं लूक की मैं लूक के उपर जादा नहीं बोलता हूँ ये एक सब्जेक्टिव मैंटर होता है इसलिए हो सकता है मुझे इस गारी का लूक काफी अच्छा लगे आपको बिल्कुल भी अच्छा ना लगे या फिर इसके एक्जाट उल्टा तो ज स्टील और फैबरिक मटरियल से है इसमें जो प्लास्टिक मटरियल आपको मिल रहा है काफी हाड क्वालिटी का है खास तोर पर जो आपका इंस्ट्रूमेंट कंसोल है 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 उसके नीचे या फिर फूट रेष्ट है आपका वहाँ पे तो जो प्लास्टिक मटरियल यूज कर दिखती है, वो भी बहतरीन है, साथ ही इसमें जो iron material, steel material यूज़ करा गया है, लाजवाब है, अपनी segment में आने वाले सबसे अच्छी build qualities की मानी जाती है, तो इस तरह की कुछ build quality आपको यहां पर Honda द्वारा provide की जा रही है, आइए important point के और बढ़ लेते हैं handling, जैसे मैंने पहल कहां कि यह गाड़ी आपको कैसी feel दिलाती है चलाने में, कैसा है इसका performance और भी तरह-तरह की बाते हैं, तो सबसे पहले अगर मैं इसके curve weight की बात करूँ तो वो 107 kg मिल जाता है, और इसी के साथ इस गाड़ी का जो गाड़ी जो road पर चलती है, चिपकर चलती है, यूनों पक गाड़ी है, continuously flow आ रहा है, तो गाड़ी कुछ गाड़िया होती है, जो हीलती है, दुलती है, तो यह वाली चीज़े यहां पर नहीं होती है, साथ यह अगर आप इस गाड़ी को off-road करना चाते हो, पहाड़ वगरा उस side में लेके जाना चाते हो, या फिर village वाले रास्तों प बहतर ही है, आपकी जानकरी के लिए बता दू कि turning radius जितना कम होता है, उतनी ही गाड़ी जो है easily city में आप चला सकते हो, चोटी से जगह से घुमा सकते हो, तो यह 1260 mm है जो की again एक best जो है बहतर चीज़ है, पीकप भी इसका बहतरीन है, पहले के मुकाबले यहां पर अच्छ बहतरीन है, वहीं वैसे यह गाड़ी बनाई ही city के लिए है, city ride के लिए ही इसे जो है अक्सर लोग purchase करते है, तो उस लिहाज से अगर आप लंबी ट्राफिक में फस चुके हो और गाड़ी आपको बार-बार रोकनी पड़ रही है, ब्रेक लगाना पड़ रहा है, थ्रोटल के गाड़ी आराम से चली जाती है, 70 प्लस भी कुछ लोग इसे लेकर गए है, परसनली मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप 70 के ऊपर ना ही जाये तो बहतर है, स्कूटर है, ब्रेक लगाने के बाद यूनों एक पैनिक ब्रेकिंग के बाद ये स्कीट होने लग जाती है, आम दिनों में ऐसी कोई बात नहीं होती है, लेकिन बारिश की दिनों में काफी जादा स्कूटर जो है फॉल होने के चांसे रहते हैं, तो मैक्सिमम स्पीड यही रखना, उसके बाद इस स्पीड में अगर कॉर्णरिंग करना चाहूं तो वो भी हाँ पर पॉसिबल नहीं ह यह स्कूटर है, कॉर्णरिंग की बात इसलिए मैंने छेड़ी, क्योंकि यह आप थोड़ा से जिगजग चला सकते हो, इसे कोई बात नहीं है, थोड़ी भहुट कॉर्णरिंग आप कर सकते हो, कोई बात नहीं है, लेकिन एक्स्ट्रीम कॉर्नरिंग बिलकुल भी मत करना य यह आपको support नहीं करेगे, आप गिर सकते हो, इसमें जो gear है, यानि कि CVT transmission यहाँ पर मिल रहा है, automatic जो होता है, इसकी pulling power भी यहाँ पर बहतरीन मिलती है, जो कि मैं आपको बताऊंगा, अगे अगर आप पहाड पे चड़ रहे हो, लंबी चड़ान है, दो बंदे आपके साथ है यानि कि आप पीलियन है, साथ ही सामान वगरा है, गाड़ी पर कुछ छोटी बड़ी कुछ चीज़े होती है, तो ऐसे में भी आप गाड़ी को जो है, बीना किसी दिक्कत के आराम से चाड़ा सकते हो, यहाँ पर power lack बिलकुल भी मैसूस नहीं होती है, इस बार वाकई होनना काफी अच्छा काम किया है, अपनी इस एक्टिवा 6G में, इस गाड़ी की हैंडलिंग को और भी बहतर बनाते हैं, इसके टूबलेस टायर्स जो के रेडियल टायर्स यहाँ पर मिल रहे है, और इनकी जो साइज है वो फ्रेंट में आपको 90 by 100 और रियर में 90 by 100 सेक्शन के फ के साथ आपको मिल रहा है, इसमें आपको ESP Technology Honda जो है लगा कर दे रहा है, अब यहाँ पर एक चीज है कि जब आप गाड़ी स्टार्ट करते हो, तो इंजिन से नौइस नहीं आती है, जो पहले आती थी, या फिर वाइबरेट नहीं होता है, जो पहले हुआ करता था, साथी यहाँ पर आप गाड़ी अगर 45-50 किलोमेटर पर हवर के स्पीड पर भी चलाते हो, तो भी आपको एक इलेक्रिक स्कूटर चला रहे हो, उस तरह का कुछ एहसास इतना जादा नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत उतना तो एहसास होता ही है आपको, अब इस इंजिन की जो मैक् इस लिहाँ से अगर मैं बात करूँ तो यह काफी अच्छी पावर फिगर प्रोवाइड कर रहा है, जैसे मैंने कहां चडान पर भी आराम से चली जाती है, तो तरह तरह के जो परफॉर्मंस है यहाँ पर बहतरीन मिल रहे है इस गाड़ी में, इस गाड़ी में जो सीट मिल है उस तक भी है, 5.2 feet तक भी है, तो भी आप इस गाड़ी को अराम से हैंडल कर सकते हो, यूनिसेक्स गाड़ी है, लेडिज और जेंट्स दोनों इसे चला सकते है, तो उस तरह की सीटिंग पोजिशन यहाँ पर दी जा रही है, पिलियन के लिए भी कमपर्टेबल राइड स्प्रिंग लोड़ेट सुस्पेंशन से मिल रहे है, अब यहाँ पर पहले के मुकाबले यह सौप्ट तो हुए है, अच्छे खासे जो है कमपर्टेबल तो हुए है, लेकिन इतने जादा भी नहीं है कि आप एकदम लॉंग राइड के लिए अच्छे से कमपर्टेबल जा सकते हो, पहले तो बहुत स्टीफ आते थे हाड आते थे फ्रेंट में, अभी अच्छा पर्फोमोंस इंसका मिलने वाला है आपको, लेकिन अक्सर दिक्कते तब आती है क्योंकि मैंने जितने भी लोगों से बाते करी, जो इस 6G को यूज़ कर रहे हैं, उन में से कई सारे ल मारकेट रिव्य की ही बात हो रही है, कुछ लोगों का ये भी मानना है कि ये काफी अच्छे सस्पेंशन सबकी बार यहांपर प्रोवाइड हो रहे है, जो पहले मिलते थे उसके विहाप में अच्छे स्पेंशन सेटप यांपर लगाकर दिये हुड़े है, खिर अगर आप आपके पास भी यह गाड़ी है तो आप इस पॉइंट पर हमें जरूर बता सकते हो क्योंकि कई सारे वीवर से वीडियो देख रहे हैं उनको भी हेल्प हो जाएगी साथ ही जैसे मैंने कहां यह गाड़ी 70 प्लस भी आराम से चली जाती है कुछ लोगों ने इसके ऊपर भी इस पैनिक ब्रेकिंग के सिच्वेशन क्रियेट हो जाती है तब भी यह गाड़ी आपको अच्छे से कवर कर लेती है लेकिन एक बात याद रखना बारिश की दिनों में आप ज्यादा स्पीड ना ही करे तो बहतर है रेडियल टायर है मरेप के टायर मिलते है आपको यह स्कीट अच्छा यहां पर पाया गया है डार्क नाइट में भी अच्छा जो विजवल आइबिलेटी है वो आपको मिल जाती है है अब आई यह मुद्दे की बात कर लेते हैं जो कि हैं माईलेज कंपनी क्लेम तो करती है कि यह 55-60 जो भी क्लेम करती होगी उतना मिलता है लेकिन रि अब की बार यह BF6 में आ गई है यह 5 में आ गई है तो definitely माईलेज यहां पर improve हुआ है फिर भी यह 45-50 के बीच में ही आपको कई ना कई मिलता है अलग-लग लोगों से बाते करने के बाद यह point निकल कर आया है यह भी depend करता है कि आप किस तरह से गाड़ी चलाते हो किस तरह से उसे यूज करते हो तरतर की बाते होती है रोड कैसा है वेट कैसा है और भी कई सारी चीजे अगर आप इस गाड़ी के ओनर हो तो माईलेज का point भी हमें comment में जरूर बताना वही इस गाड़ी का फ्यूल टांक है 5.3 लीटर का मिलत रहा है आपको अब resale value की बात कर ली जाए है resale value तब के condition पर depend करता है गाड़ी आपने कैसे maintenance रखी है उसमें कितना काम कराया है इंजीन खोला है नहीं खोला है और भी कई सारी चीजे होती है फिर भी अच्छी ही आपको मिलने वाली है इतना तो sure है finally बात कर लेते हैं इसके price की तो एक showroom price की मैं आगर बात करूँ तो यह एक showroom price है आप on road price कुछ और ही निकलेगी आप आपके नजदीकी showroom से contact करके इस गाड़ी के exact price जो है वो पूछ सकते हो अब finally बात कर लेते है moral की क्या आपको यह गाड़ी खरीदनी चाहिए 65 से लेके 70,000 रूपीज दे कर क्या यह worth है value for money है या फिर किन लोगों के लिए आप अगर मुझसे पूछोगे personally कि आपको यह गाड़ी लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए तो definitely yes यह लेनी चाहिए CT में आपका अक्सर यूज होता है आप up and down करते हो 50 km, 70 km या फिर उसके आसपास के कुछ distance में तो यह गारी बहतर है आपके लिए unisex गाड़ी है कोई भी से यूज कर सकता है ladies, gents आपके aged या फिर short riders भी से यूज कर सकते हैं तरह तरह के इसके benefit है Honda ने अपनी market में अच्छी जगा बना ली है इस Activa 6G ने, college going students है आम तो पर जो लड़किया होती है जो ladies होती है girls वो बहुत जादा ही से यूज करते है तो हाँ यह गारी आपको consider करने चाहिए इसके बाद एक और वीडियो मेरा आने वाला है जो कि 110 CC, 100 CC, 110 CC scooter segments में कौन सी आपके लिए बहतर रहेगी और क्यू रहेगी उसको भी जरूर देखना अगर अभी तक आपने हमें subscribe नहीं किया है तो यार wait किस बात का कर रहे हो subscribe करके जो बगल वाला बटन है घंटी का उसे भी आप दबालो ताकि हमारी notifications आपको मिलती रहे इसी के साथ अगर आप चाहते हो कि आपके car और bikes related सभी सवालों के जवाब in fact सभी problems के solution एक ही जगे पर available हो जाए तो हाँ ये channel script आपके लिए है इसे subscribe करना ना भूले अभी तक आपने अगर मुझे इंस्टा और ट्विटर पर follow नहीं कर रखा है तो उसकी भी link मैंने description में दे रखी है वहाँ पर भी आपके सवालों के जवाब दिये जाते है अभी के लिए फिलाल इतना ही मैं चेतन पाटिल लेता हूँ आपसे विदा और फिर से मिलता हूँ ऐसे ही किसी नए interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार